भारत के S-400 को चकमा देने की तैयारी में पाकिस्तान अबाबील मिसाइल का किया परीक्षण, बढ़ेगी टेंशन। पाकिस्तान ने अबाबील वेपन सिस्टम का परीक्षण किया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वेपन सिस्टम को खास तौर पर रूसी मूल के S-400 जैसे भारतीय मिसाइल डिफेंस को हराने के लिए तैयार किया गया है। अबाबील की रेंज बाईस सौ किमी बताई जाती है। अबाबील मिसाइल को अभी तक पाकिस्तानी सेना में शामिल नहीं किया गया है। पाकिस्तानी सेना की propaganda wing inter service public relations ISPR ने बुधवार को अबाबील वेपन सिस्टम का सफल उड़ान परीक्षण किया है। आईएसपीआर ने कहा कि पाकिस्तान ने आज अबाबील हथियार प्रणाली का सफल उड़ान परीक्षण किया। परीक्षण उड़ान का उद्देश्य हथियार प्रणाली के विभिन्न उप प्रणालियों के विभिन्न डिजाइन, तकनीकी मापदंडों और प्रदर्शन मूल्यांकन को फिर से मान्य करना था। अबाबील पाकिस्तान की जमीन से जमीन पर मार करने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। इसकी रेंज 2200 किलोमीटर बताई जाती है। अबाबील वेपन सिस्टम का प्राथमिक उद्देश्य भारत के S-400 मिसाइल डिफेंस को चकमा देना है। यह मिसाइल परंपरागत और परमाणु हमला करने में सक्षम है। आईएसपीआर के अनुसार इस लॉन्च को Joint Chiefs of Staff Committee के अध्यक्ष general Sahir Shamshad Mirza, strategic plans division और स्ट्रैटेजिक फोर्सेस कमांड के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ साथ स्ट्रैटेजिक संगठनों के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों ने देखा। आईएसपीआर ने कहा कि वेपन सिस्टम का उद्देश्य जवाबी कार्रवाई की ताकत को बनाए रखना और क्षेत्र में स्ट्रैटेजिक स्थिरता को कायम रखना है। बयान में आगे कहा गया कि राष्ट्रपति डॉ आरिफ अल्वी, कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवारुल हक कक्कड़ और सेवा प्रमुखों ने इस उपलब्धि पर रणनीतिक बलों के सभी सदस्यों को बधाई दी। अबाबील वेपन सिस्टम का घोषित उद्देश्य भारतीय बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणालियों को हराना है। सैद्धांतिक रूप से इसका इस्तेमाल भारत के परमाणु शस्त्रागार को इस्तेमाल करने से पहले नष्ट करने के लिए जवाबी हमले में भी किया जा सकता है। अबाबील मिसाइल की लंबाई 21.5 मीटर और व्यास 1.7 मीटर है और इसे पारंपरिक और परमाणु हथियार दोनों ले जाने के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें कई स्वतंत्र रूप से लक्षित रीएंट्री वाहन एमआईआरवी हैं, जो दक्षिण एशिया के पहले एमआईआरवी पेलोड का प्रदर्शन करते हैं। अबाबील मिसाइल की अधिकतम सीमा 2200 किलोमीटर एक ग्यारह चार सौ मील है। ऐसे में यह इस क्षमता वाली पाकिस्तान की पहली मिसाइल होगी। यह कुल 1500 किलोग्राम तीस सौ सात पाउंड हथियार ले जा सकता है, जिसमें 500 किलोग्राम 1102 पाउंड के तीन मानक हथियार या 300 किलोग्राम छह सौ इकसठ पाउंड के पांच या 125 किलोग्राम 408 पाउंड वजन के आठ अधिकतम हथियार शामिल हैं। अबाबील को केआरएल द्वारा विकसित किया गया है, जिसने पहले तरल ईंधन से संचालित गौरी मिसाइल सिस्टम विकसित की है। इससे यह उम्मीद की जा सकती है कि अबाबील भी एक तरल ईंधन वाली मिसाइल है।
हालाँकि कुछ स्रोतों का सुझाव है कि अबाबील को शाहीन ताराई एयरफ्रेम और ठोस ईंधन मोटर्स का विकास कहा जाता है, लेकिन एमआईआरवी वॉरहेड को तैनात करने के लिए इसका व्यास और पेलोड फेयरिंग को बढ़ाया गया है। इस मिसाइल का सेकंड स्टेज भी लंबा कर दिया गया है। अबाबील का पहला सार्वजनिक रूप से घोषित परीक्षण लॉन्च 24 जनवरी 2017 को आयोजित किया गया था। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएँ आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।